जय हिंद मित्रों, इस वक्त हम मौजूद हैं कोरबा ज़िले के उपनगरीय क्षेत्र बालको। यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जा रहा है। ब्रह्म कुमारी प्रजापिता ईश्वरीय विश्वविद्यालय यहाँ पर बालको में, बालको इकाई में यहाँ पर आइए जानते हैं अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस क्यों इन सभी दीदियों के द्वारा मनाया गया, क्या उद्देश्य था। अपना परिचय देते हुए बताएंगे कि आपने अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस यहाँ बालको में मनाया है, किस संस्था के तहत मनाया है और क्यों?
प्रजापिता ब्रह्माकुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय आज बालको क्षेत्र में महिला दिवस जो मनाया गया, तो इसके पीछे उद्देश्य ये है कि हमारी महिलाएं कैसे सशक्त बने। तो आज के दिवस में यहाँ बालको क्षेत्र से, कोरबा क्षेत्र से बहुत सारी महिलाएं इकट्ठी हुई और सबने अपने अपने विचार दिए। लेकिन मैं महिलाओं से एक चीज़ कहना चाहूँगी कि सिर्फ हमें बाहरी रूप से सशक्त नहीं होना है, हमें आंतरिक रूप से भी सशक्त होना है। आंतरिक रूप से सशक्त होने के लिए जो माध्यम है वो राजयोग मेडिटेशन है। जब हम मेडिटेशन स्वयं करते हैं, अपने बच्चों को, परिवार वालों को भी सिखाते हैं, तो हमारा परिवार भी सशक्त होता है और हमारा समाज भी सशक्त होता है। तो इसी उद्देश्य को लेकर के आज ये कार्यक्रम यहाँ किया गया, जिसमें हमारी प्रबुद्ध बहुत सारी महिलाएं उपस्थित रही। तो आज महिला दिवस के उपलक्ष्य में मैं सभी को शुभकामनाएं देती हूँ।
धन्यवाद। दीदी, महिलाओं के लिए कुछ संदेश देना चाहें तो परिचय देते हुए।
आ, मैं Rita Kshetrapal, Inner Wheel education society की अध्यक्षा हूँ। कोरबा में हमारी संस्था है। आ, महिला सशक्तिकरण हम मनाते हैं महिलाएं, ये महिलाएं ना मना के पुरुष यदि हमारे लिए मनाते तो ज़्यादा उचित होता, क्योंकि सशक्तिकरण हमारा हो रहा है और पुरुष को आकलन करना है कि हम सशक्त है कि नहीं, क्योंकि शुरू से ही पितृ सत्ता युग रहा है तो हर कोई चीज़ का निर्णय वही लेते थे। तो अभी भी हम चाहते हैं, चूँकि महिलाएं तो आगे बढ़ चुकी है हर क्षेत्र में, पर पुरुष इस चीज़ को स्वीकार करे, ये हमारा आंदोलन है।
धन्यवाद रीता दीदी। आ, मैं आ, आ, कुछ आ, महिलाओं के लिए कानून संबंधित मधु दीदी से जानकारी लेना चाहूँगा। दीदी, परिचय देते हुए बताएंगे कि आ, महिलाओं के लिए विशेषकर किस तरह के कानून हैं जो विशेष पालन करने की आवश्यकता है। परिचय देते
मैं मधु पांडे एडवोकेट हूँ और सी डब्ल्यू सी की अध्यक्ष रह चुकी हूँ। मेरा सिर्फ यही कहना है कि महिलाएं यदि चाहें तो सब कुछ बदल सकती हैं और जागरूक रहेंगी तो कानून की जानकारी भी उन्हें मिलेगी। जैसे हमारे कोर्ट में विधिक साक्षरता हम लोग स्लम एरिया में जा जा के करते हैं और न महिलाओं को बताते हैं कि तुम्हारे क्या अधिकार हैं, उसको जानो, प्रताड़ित मत हो। इसलिए मेरा सबसे अभी जो फ़िलहाल सबसे ज़्यादा जो घरेलू हिंसा अधिनियम है वो सबसे ज़्यादा प्रचार हो रहा है उसका।
और उससे क्या हो रहा है, जो घरेलू हिंसा मतलब घर में ही जब महिलाएँ प्रताड़ित होती हैं तो उसे घरेलू हिंसा कहा जाता है। जैसे पति के द्वारा, ननंद के द्वारा, तो उसके लिए आप लोग चाहें तो फ़ौरन क्या न्यायालय में केस दर्ज कर सकती हैं। उससे आपको भरण पोषण भी मिलेगा, मेडिकल सहायता भी मिलेगी और रहने के लिए स्थान का किराया भी मिलेगा। और वैसे तो बहुत से कानून हैं, मैं जितना बताऊंगी उतना कम है, आज सिर्फ इतना ही।
धन्यवाद मधु दीदी। आ, आप दीदी बहुत अच्छा वक्ता हैं। दर्शकों को बताएं कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के इस विशेष अवसर पर क्या कुछ संदेश और क्या कुछ किस तरह से महिलाओं को अपना जीवन यापन अभी के दौर पे करने की आवश्यकता है।
सबसे पहले तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की हर एक को बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं। वास्तव में महिला सशक्त होगी तो समाज, राष्ट्र सब सशक्त होगा। मैं रश्मि शर्मा समाज सेविका हूँ और प्रजापिता ब्रह्माकुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय की विगत सत्रह वर्षों से रेगुलर स्टूडेंट हूँ और यहाँ का मैंने मेडिटेशन कोर्स जो सीखा वो मेरी लाइफ को एक नया ही आयाम दिया। तो महिला दिवस के उपलक्ष्य में मैं हर एक से यह बात कहना चाहूँगी, क्योंकि आत्मा ना नर है ना नारी है, है ना। तो हर एक पुरुष के लिए भी मैं ये मैसेज देना चाहूँगी कि यहाँ का राजयोग मेडिटेशन हमारे जीवन को बहुत आसान बना देता है, लाइफ में इतनी पॉजिटिविटी भर देता है कि हम सब इस कोर्स को करके अपने जीवन को वाह वाह बना लें, चाहे वो महिला हो चाहे पुरुष, हर एक के लाइफ में कुछ ना कुछ आज, क्योंकि ये घोर कलयुग चल रहा है तो परिस्थितियाँ तो आएंगी और उससे निपटने का जो साधन है वो है ये राजयोग मेडिटेशन। परिस्थितियाँ नहीं आएंगी ऐसी बात नहीं है, आएंगी, बट उससे हमको ऊपर कैसे जाना है, कैसे उसे फेस करना है, ये हमें राजयोग मेडिटेशन सिखा देता है। तो महिला दिवस मनाने का एक मुख्य आधार जो होना चाहिए वो हो गया कि हम आध्यात्मिकता के क्षेत्र में अपने आप को सशक्त बनाएं, क्योंकि मानसिक और शारीरिक सशक्तता तो हम देखते रहते हैं। घर में पति पत्नी का लड़ाई हो ना तो महिला बहुत सशक्त रहती है, बेलन वेलन सबसे कूट देती है, लेकिन जब आध्यात्मिक सशक्तिकरण की बात हो तो वो शक्ति एक अलग ही आयाम लेती है। तो हर एक सशक्त बने, यही शुभ कामनाएं हैं। ओम शांति।
धन्यवाद दीदी। आशा करते हैं आप तमाम महिलाएं हमारी दीदियों के कुछ वक्तव्य को सुनकर निश्चित तौर पर एक अंदर आत्मा में एक जागरूकता की स्फूर्ति होगी और निश्चित तौर पर आपने कुछ सीखा होगा। अभी तक तो आ, मैंने जब भी खबर अपनी पूरी की है तो जय हिंद ज़रूर कहा है, किंतु आज नारी शक्ति जिंदाबाद। जय हिंद मित्रों।